नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर YouTube channel GK Prince academy पर। तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे ज्ञानमुद्रा बुक के हिंदी प्रैक्टिस सेट का, और ये वीडियो एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है प्रैक्टिस सेट था जिसको हम लोग देख रहे थे, ठीक है। अब वीडियो एग्जाम्स की अगर हम बात करें तो इसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चन यानी कि पचास क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और ये पचास क्वेश्चन में अगर हम बात करें तो इसमें जो है हिंदी के जितने भी लगभग लगभग टॉपिक हैं सभी कवर किए जा रहे हैं। तो आपका ये जो है उनतीस प्रैक्टिस सेट हो चुका है, पचास पचास प्रैक्टिस सेट के, तो सभी के सभी इसमें हम लोग पूरा पचास क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, देखते हैं। तो इसके पहले अट्ठाईस प्रैक्टिस सेट तक हो चुका है और उसका मैंने playlist बना दिया है, आप लोग जाइए उसको भी देखिए, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। अभी एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम मई या फिर जून में प्रस्तावित है होना, ठीक है। कोई अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आएगा आया है, लेकिन अब ये नहीं कि जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आए तभी आप स्टार्ट करना स्टार्ट करें जो है एग्ज़ाम प्रिपरेशन करना, उसके पहले तैयारी कर करते रहिए, ठीक है। जो लोग स्टार्ट करे हुए हैं, पेपर की तैयारी कर रहे हैं, वही उन्हीं वही सफल होता है, ठीक है। कोई एक दो महीने में पढ़ के कोई सफल नहीं होता, तो इसलिए देखिए अभी से स्टार्ट करिए और पढ़ते रहिए, ठीक है, तभी आप लोग जो है एग्ज़ाम में इसका फ़ायदा पूरा मिल पाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिस सेट नंबर उनतीस। इसके बाद इसका लास्ट प्रैक्टिस सेट होगा जो कि प्रैक्टिस सेट नंबर तीस होगा, उसको हम अगले आने वाले अगले वीडियो में उसको हम डिस्कस करेंगे। और इसके बाद फिर हिंदी के पचास पचास क्वेश्चन हम ऐसे पर डे जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन अगर हम देखें तो इसमें पहला क्वेश्चन जो दिया गया है वो है द्वंद्व समास में जो है विराम चिन्ह, किस विराम चिन्ह का जो है प्रयोग किया जाता है ये बताना, ठीक है। द्वंद्व समास, द्वंद्व समास में किस विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं ये बताना, इसमें क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो इसमें अगर हम बात करें राइट आंसर की तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सी पार्ट, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। द्वंद्व समास में संयोजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। द्वंद्व समास में संयोजक चिन्ह इस तरीके से प्रयोग होता है, ये होता है, ठीक है। इस तरीके से संयोजक चिन्ह होता है जिसका हम प्रयोग करते हैं। जैसे कि माता पिता अगर हम लिखते हैं माता पिता, तो इसके बीच में जो है ये लगाते हैं हाइपन, इसको इंग्लिश में कहते हैं, तो यह द्वंद्व समास में प्रयोग करते हैं। तो आपका आंसर राइट इसका जो हो जाएगा सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपादक के नाम पत्र में सेवा में किस ओर लिखते हैं? संपादक के नाम पत्र में जो है सेवा में जो है वो किस ओर लिखा जाता है, बाईं ओर, दाईं ओर, कहीं भी या फिर नीचे की ओर? तो सेवा में जो लिखा जाता है ये लिखा जाता है बाईं ओर, राइट आंसर इसका होगा ए पार्ट, ठीक है, बाईं ओर लिखा जाता है, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा अयोगवाह वर्ण है? इसमें से अयोगवाह वर्ण की बात करेंगे तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए पार्ट, अंग और आहा ये दो वर्ण हैं वर्ण हैं जो कि अयोग व वर्ण के अंतर्गत आते हैं, तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न में हमें स्वर वर्ण की पहचान करना है। अब इसमें अगर हम स्वर वर्ण की बात करेंगे तो कौन सा है, तो वो है सी पार्ट, बड़ा ऊ जो है ये स्वर वर्ण के आधा अंतर्गत आता है, बाकी का है, भा है और हा है, ये सभी व्यंजन है, ठीक है। तो राइट आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमें बताना है कि व्याकरण की दृष्टि से कौन सा कथन सही नहीं है। सार्थक शब्द समूह को वाक्य कहते हैं। वाक्य के दो प्रमुख घटक माने गए हैं, पहला उद्देश्य, दूसरा है विधेय। और तीसरा ऑप्शन है किसी भी वाक्य में कर्ता और कर्म का होना आवश्यक होता है। चौथा वाक्य है किसी वाक्य में जो है उद्देश्य के विषय में जो कुछ बताया जाता है उसे विधेय कहते हैं, विधेय कहते हैं, ठीक है। तो इसमें से बताना है कि कौन सा व्याकरण की दृष्टि से गलत लिखा हुआ है, तो वो लिखा हुआ है सी पार्ट में, किसी भी वाक्य में कर्ता और कर्म का होना आवश्यक होता है, ये आवश्यक नहीं होता, ठीक है। किसी भी वाक्य में कर्म और कर्ता हो दोनों, ये आवश्यक नहीं होता, तो इसलिए यह जो है गलत है कथन, बाकी सारे सही हैं। अब अगला जो है क्वेश्चन होगा जो गद्यांश से होगा, ठीक है, प्रश्न संख्या छः से लेकर नौ तक, और इस गद्यांश को पढ़िएगा और इसके बाद फिर हम इसका हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप लोग गद्यांश को पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन गद्यांश से दिया गया है कि गद्यांश में पथिक किसे कहा गया है, ठीक है। अब पथिक की अगर हम बात करें तो आप गद्यांश जब पढ़ेंगे तो हुमायूं को पथिक कहा गया है, आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। ममता दिन भर बाहर क्यों नहीं निकली, अब इसमें भी गद्यांश के अनुसार बताना है, तो क्योंकि वो डरी हुई थी, इस गद्यांश के अनुसार राइट आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से बुढ़िया को क्या नहीं था, इसमें से बताना बुढ़िया को क्या नहीं था, तो गद्यांश के अनुसार बुढ़िया को सामर्थ्य नहीं था, ताकत नहीं थी शरीर में, तो आंसर डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अश्वरोही का वो वहाँ क्यों आया था, तो अश्वरोही की बात करें गद्यांश के अनुसार तो बुढ़िया के छप्पर को ढूंढने के लिए आया था, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनिर्वचनीय का सही शब्द बताना है, कौन सा सही रूप से लिखा हुआ है इसमें ऑप्शन में। तो अनिर्वचनीय की बात करेंगे तो ये ऑप्शन ए में इसका सही रूप से लिखा हुआ है, बाकी सारे जगह गलत लिखा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमें शुद्ध वाक्य बताना है, यहाँ गन्ने का ताज़ा रस बिकता है, ठीक है। फिर दूसरा ऑप्शन है यहाँ ताज़े गन्ने का रस बिकता है, ठीक है। फिर यहाँ है ताज़ा गन्ने का रस यहाँ बिकता है, फिर है ताज़ी गन्ने का रस, तो नीचे वाला दो तो वैसे ही गलत हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें अगर बात करें ए और बी में, तो यहाँ ताज़े गन्ने का रस जो बिकता है, यानी कि गन्ने गन्ना ताज़े गन्ने का रस बिकता है, जो कि ये गलत रूप से लिखा हो, ठीक है। आ, सही इसका वाक्य जो होगा वो ए पार्ट हो जाएगा, यहाँ गन्ने का जो है ताज़ा रस बिकता है, तो आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ ताज़े गन्ने का रस बिकता है, ये क्यों गलत है, क्योंकि गन्ना जो होगा वो तुरंत खेतों से थोड़ी ना निकाल के रस देंगे, उसको काटेंगे, फिर इसके बाद लेकर आएंगे मार्केट में, फिर उसका रस निकाल के बेचेंगे, तो ताज़ा गन्ना तो नहीं रहेगा, तो इस तरीके से गलत हो जाएगा। बाकी ए पार्ट इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारह सिंगा शब्द में समास बताना है। बारह सिंगा शब्द में समास की बात करेंगे तो इसमें है आ, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर, तो ये बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चक्रपाण चंद्रभाल और सुलोचना में क्रमशः कौन सा समास है? तो देखिए इस टाइप के अगर क्वेश्चन देखें तो देखिए ये ये जो तीनों शब्द लिखे हुए हैं ये तीनों बहुव्रीहि शब्द समास के उदाहरण हैं। बहुव्रीहि सरब समास जो होता है उनका क्या होता है कि विग्रह करने पर वो तीसरा उनसे अर्थ निकलता हो तो वहाँ पे वो बहुव्रीहि होता है। तो चक्रपाण का अगर हम विग्रह करेंगे तो चक्र है चक्र है पाणी में जिसके, यानी पाणी मीन्स होता है हाथ, तो हाथ में चक्र कौन धारण करते हैं तो वह है भगवान विष्णु, यानी कि उनको हम कहते हैं चक्रपाणि, ठीक है। चक्र में पाणी धारण करने वाले अर्थात भगवान विष्णु। तो चक्र है पाणी में जिसके अर्थात भगवान विष्णु हो जाएगा, तो इसका तीसरा अर्थ जो निकलेगा वो भगवान विष्णु निकलेगा, इसलिए यह जो है बहुव्रीहि समास के उदाहरण हो जाएगा। इसी तरीके से चंद्रभाल जो लिखा हुआ है इसका अगर हम विग्रह करते हैं तो आता है चंद्रमा है माथे पर जिसके अर्थात कौन, तो चंद्रमा माथे पर किसके हैं तो वो है भगवान शंकर के। तो यहाँ पे इनका अर्थ जो निकलेगा वो शंकर के रूप में निकलेगा, तो ये भी जो है बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। सुलोचना की अगर हम बात करें तो सुंदर लोचन है जिसके अर्थात कौन होगा, तो सुंदर लोचन, लोचन मीन्स होता है आँख, ठीक है। सुंदर आँख है जिसके, किसके आँख हैं तो वह होती है मेघनाथ, ठीक है। मेघनाथ की पत्नी, मेघनाथ की पत्नी का नाम सुलोचना है। तो इस तरीके से यहाँ पर भी तीसरा अर्थ निकल रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास का उदाहरण हो जाएगा। तो आपका आंसर इसमें जो होगा सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नरेश का सही संधि विच्छेद बताना है, इसका आंसर क्या होगा, तो नरेश का सही संधि विच्छेद होता है नर प्लस ईश, जो कि डी पार्ट में दिया गया है, ठीक है। मनोयोग में कौन सी संधि है ये बताना है। मनोयोग में संधि की बात करेंगे तो हमें विसर्ग संधि है। मनः प्लस योग इसका विसर्ग होगा और जहाँ इसका संधि विच्छेद होगा जहाँ पे दो बिंदी आ जाता है अंक की, वहाँ पे क्या हो जाता है, विसर्ग हो जाता है। तो इस तरीके से आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न निम्नलिखित में से किस शब्द में तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है। तद्धित प्रत्यय की अगर हम बात करेंगे इसमें राइट आंसर तो क्या हो जाएगा, कृपाल, ठीक है। कृपाल में तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है, आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। उपसर्ग युक्त शब्द कौन सा है, यानी कि किसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है, तो पृष्ठांकित जो लिखा हुआ है इसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया, बाकी सभी में किया गया है, तो correct answer C part correct हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो निम्न में से कौन सा काटना का तत्सम है। काटना का तत्सम क्या होता है, काटना एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम बताना है, तो इसका तत्सम हो जाएगा कर्तन, जो कि सी पार्ट में दिया गया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हमें बताना है कि निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन करना है। तद्भव शब्द का चयन करेंगे इसमें से तो केस जो बी पार्ट में दिया गया है यह तद्भव शब्द है, बाकी सारे तद्भव शब्द नहीं है, ठीक है। राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा क्या होगी, राष्ट्र की हमें भाववाचक संज्ञा बताना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, राष्ट्रीयता, जो कि डी पार्ट में दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगले क्वेश्चन में हमें बताना चार विकल्प दिए गए उसके आधार पर पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद का सही विकल्प बताना है। वो कल मुझसे मिलने है, यहाँ पे वो शब्द जो है ये किस प्रकार का पुरुषवाचक सर्वनाम है, देखिए इसमें अगर हम बात करेंगे किस प्रकार के सर्वनाम के अंतर्गत आता है तो वो जो है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आता है, तो आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। हथियाना में कौन सी क्रिया है ये बताना है, ठीक है। हथियाना, हथियाना की अगर हम बात करेंगे तो ये ये कौन सी क्रिया के अंतर्गत आती है, तो नाम धातु क्रिया के अंतर्गत आती है। आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। किस विकल्प में हिंदी परिभाषिक शब्द का सही प्रयोग किया गया है? इसमें से अपीजमेंट, तुष्टिकरण, जुडिशियस दिया गया है, विधि सम्मत, ठीक है, आर्बिट्रेरी उचित और अकाउंटेबिलिटी लेखा संबंधी, इसमें से कौन सा सही प्रयोग किया गया है बताना है, ठीक है। तो ये होता है आपका आंसर हो जाएगा ये पार्ट। अपीजमेंट मीन्स तुष्टिकरण होता है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। मैंने आम ले लिया है, इसका बहुवचन क्या होगा इस वाक्य में? तो इसका बहुवचन अगर हम बनाते हैं तो क्या हो जाएगा, मैंने आम ले लिए हैं, जो कि ए पार्ट में इसका बहुवचन पूर्ण रूप से लिखा हुआ है, ठीक है। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द बताना है अगले क्वेश्चन में, तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो सारस जो शब्द लिखा हुआ है ये पुल्लिंग शब्द होता है, सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग शब्द है इसमें से? तो स्त्रीलिंग शब्द की बात करेंगे तो इसमें से छाछ जो शब्द है वो स्त्रीलिंग है, बाकी दूध, मक्खन, मट्ठा ये सब पुल्लिंग शब्द है। पेड़ से बंदर कूदा वाक्य में कौन सा कारक है? यहाँ पे अलगाव की स्थिति हो रही है, यानी पेड़ पर बंदर बैठा था वहाँ से कूद पड़ा, तो अलग हो रहा है पेड़ से बंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अलगाव जहाँ पर होता है वहाँ पे कौन सा कारक होता है, वहाँ पे अपादान कारक होता है, तो आंसर ए पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा हाथी का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? हाथी के समानार्थी शब्द की अगर हम बात करेंगे तो राइट आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, हस्त। हस्त माने हाथ होता है, ना कि हाथी होता है। बाकी हाँ दंती, कर और हस्ती ये तीनों जो है हाथी के समानार्थी शब्द हैं। अगला प्रश्न में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सारंग का सही अर्थ जो है नहीं देता? सारंग का अर्थ इनमें से कौन नहीं है ये बताना। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा शहद, ठीक है। शहद जो होता है वो सारंग का अर्थ नहीं होता। सारंग मीन्स पपीहा होता है, सारंग मीन्स कामदेव होता है, सारंग का एक अर्थ राजहंस भी होता है, लेकिन सारंग का शहद अर्थ नहीं होता। अगला क्वेश्चन, माँ सुबह नाश्ता बनाती, इसमें कौन सा क्रिया विशेषण है? सुबह नाश्ता बनाने का क्रिया विशेषण बताना है तो इसमें कालवाचक क्रिया विशेषण, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। मनुजात और मनुजात शब्द युग्म का अर्थ बताना है। मनुजात मीन्स क्या होता है, मनुजात मीन्स क्या होता है? तो मनुजात मीन्स होता है आ, मानव, ठीक है, और मनुजात मीन्स होता है राक्षस। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यह पूर्वी हिंदी, यह बोली पूर्वी हिंदी की वर्ग की बोली नहीं, इनमें से कौन सी पूर्वी हिंदी की वर्ग की बोली नहीं है? तो अवधी, बघेली, बुंदेलखड़ी, सॉरी अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी तीनों जो है बोलियाँ कहाँ पूर्वी हिंदी की बोली आती है, लेकिन बुंदेली जो होती है पूर्वी हिंदी की बोली नहीं होती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है? कौरवी भाषा के उदय की बात करेंगे तो पश्चिमी हिंदी से हुआ है, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। तुम कहाँ जा रहे हो, इस वाक्य में बताना है, वाक्य का प्रकार स्पष्ट करना है। क्वेश्चन मार्क लास्ट में लगा हुआ है तो ऑब्वियसली ये प्रश्नवाचक चिन्ह हो जाएगा, प्रश्नवाचक वाक्य हो जाएगा, answer C B part correct हो जाएगा, ठीक है। छायादार शब्द जो है किसका उदाहरण है?
छायादार शब्द की बात करेंगे तो ये संकर शब्द का उदाहरण है, आंसर इसका डी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। वह शब्द जिनके सार्थक खंड ना हो सके उन्हें क्या कहते हैं? तो उनको कहा जाता है रूढ़ यानी कि मूल शब्द, आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बिडौला पर्यायवाची शब्द बताना। अब इसमें देखिए ऑप्शन की बात करेंगे तो इसमें सही ऑप्शन सी होगा इंद्र, लेकिन इंद्र जो होता है बिडौला ना होकर बिडौजा का पर्यायवाची होता है, ठीक है। बिडौजा, बिडौजा का पर्यायवाची इंद्र होता है, जो कि यहाँ पे बिडौला लिखा हो तो थोड़ा सा मिसप्रिंट है, तो बिडौजा का पर्यायवाची इंद्र होगा, आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, ओघ शब्द का हमें पर्यायवाची बताना। इसमें से ओघ शब्द के पर्यायवाची की बात करेंगे तो ढेर होता है, ढेर का ये ओघ शब्द जो है पर्यायवाची होता है। इसके अलावा समूह, राशि, ये सब जो होते हैं ये ओघ ढेर के जो है पर्यायवाची होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में रवि रोज मंदिर जाता है, वो ईश्वर को मानता है, रेखांकित अंश के लिए एक शब्द बताना। वो ईश्वर को मानने वाला, इसको हम एक शब्द में क्या कहेंगे? तो ईश्वर को मानने वाले को एक शब्द में कहते हैं आस्तिक, आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। जो ईश्वर को ना मानता हो उसको नास्तिक कहते हैं। दिए गए वाक्य के लिए एक शब्द का चयन करना है। पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, इसका एक एक शब्द में क्या इसको हम डिफाइन करेंगे? तो इसका अर्थ हो जाएगा प्रायश्चित करना, ठीक है, प्रायश्चित, आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। राम खाता होगा, ये किस काल का उदाहरण है? तो ये है संदिग्ध वर्तमान काल का उदाहरण, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इतिहास लेखक ने अपने इतिहास ग्रंथ में लगभग पाँच हज़ार कवियों का विवरण दिया है? तो कौन से इतिहास लेखक हैं जिन्होंने इतिहास ग्रंथ में लगभग पाँच हज़ार कवियों का विवरण किया है, कवियों का बताया है, कवियों के बारे में, तो वह है Mishra Bandhu, answer A part correct हो जाएगा, ठीक है। आदिकाल की रचना इनमें से कौन सी है? तो आदिकाल की रचनाओं की बात करेंगे तो खुमान रासो जो है ये आदिकाल की रचना है। उद्धरण चिन्ह कितने रूप के होते हैं? ठीक है, उद्धरण चिन्ह बताना कितने रूप होते हैं उद्धरण चिन्ह के। उद्धरण चिन्ह के अगर हम बात करें दो रूप होते हैं, आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। यौगिक के भेद होते हैं, यौगिक के कौन कौन से भेद होते हैं? तो यौगिक के अगर बात करें तो प्रत्यय, उपसर्ग, संधि, तीनों भेद होते हैं, तो आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। भारत की रक्षा करना प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है, और किस प्रकार की रक्षा करना, तो सही वाक्य सही शब्द इसमें भरेंगे अस्मिता, भारत की अस्मिता की रक्षा करना प्रत्येक भारतीय का कर्तव्य है, आंसर सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छाछठ अंक का केंद्रीय हिंदी निदेशालय के अनुसार मानक उच्चारण क्या होगा? छियासठ को केंद्रीय हिंदी निदेशा निदेशालय के अनुसार इसका कैसा उच्चारण होगा? तो वो होता है छियासठ, ठीक है, छियासठ कहते हैं इसको, छाछठ नहीं कहते, छियासठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्थर को जोंक नहीं लगती, इस वाक्य में बताना है इसका अर्थ। सॉरी ये वाक्य नहीं, ये एक लोकोक्ति है, कहावत है, पत्थर को जोंक नहीं लगती, इस कहावत का हमें अर्थ क्या होगा? तो हठी पर कोई प्रभाव नहीं होता, इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि डी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तो प्रश्नों में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करना है जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है इनमें से। तो हिसाब बैठना, इसका जो है सही अर्थ बताना क्या होगा? तो इसका सही अर्थ होगा सुभीता होना, सुभीता होना, ठीक है, हिसाब बैठना में सुभीता होना, आंसर डी पार्ट करेक्ट है। अगला क्वेश्चन में बताना है, गुरु के द्वारा शिष्य को पत्र में अभिवादन होगा, किस प्रकार का अभिवादन करेगा?
गुरु के द्वारा शिष्य को पत्र में किस प्रकार का अभिवादन करेगा, ठीक है, यानी कि गुरु जो है किस प्रकार का अभिवादन करेगा शिष्य को, तो वो करेगा शुभाशीष, ठीक है, आंसर इसका ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। तो ये था आज का ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा, डिस्कस किया, जाना, सुना। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को अभी तक तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो एंड होता है, इसके बाद इसमें एक और पचास क्वेश्चन का वीडियो लास्ट प्रैक्टिस नंबर थर्टी होगा जिसको आने वाले दिनों में देखेंगे। और इसके पहले इसमें मैंने सामान्य ज्ञान के टोटल तीस प्रैक्टिस सेट कराए हुए हैं, जाके देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। रीजनिंग के बुक कराए हुए हैं उसको भी देखिए, घटना चक्र की बुक हुई है उसमें भी वीडियो के लिए बहुत सारा जो है प्रैक्टिस सेट हो चुका है, आप देखेंगे चैनल पेज पर प्ले लिस्ट में तो आपको उसमें देखेंगे कि आपको उसमें बहुत हेल्प मिलेगा, ठीक है। चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, नमस्कार।